मैं आप लोगों को एक कहानी सुनाना चाहता हूँ। ऐसा हुआ कि मैं अपने घर में बहुत बोर हो रहा था। क्या हो रहा था? बोर हो रहा था। ये मेरा घर है, ठीक है, तो ये मैं हूँ और मैं अपने घर में क्या हो रहा था, बहुत बोर हो रहा था। मेरा एक दोस्त है जो कि पाँच किलोमीटर की दूरी पर रहता है और पाँच किलोमीटर की दूरी पर उस दोस्त का नाम एज्यूम कर लेते हैं शुभम, ठीक है। और ये जो दोस्त है ये रहता है पाँच किलोमीटर की दूरी पे। ध्यान से सुनना बात। अब हुआ क्या कि मैं तो बहुत बोर हो रहा हूँ, मैं इतना बोर हो रहा हूँ कि मुझे तो चाहिए कुछ एंटरटेनमेंट। इस बंदे के पास पबजी और जी टी ए फाइव जैसे बहुत बढ़िया बढ़िया गेम्स हैं, तो ये गेम्स का भंडार है, बहुत शौक रखता है गेम्स खेलने में और इसके पास हर तरह का गेम कभी भी मिल जाता है, ठीक है। लेकिन एक प्रॉब्लम है, मैं भी जियो चलाता हूँ, वो भी जियो चलाता है। क्या चलाता है? जियो चलाता है। एक जीबी मिलता है हमको एक दिन का, एक जीबी मिलता है बस। और हम लोग जो है ज़्यादा इंटरनेट पे ब्रॉडबैंड ब्रॉडबैंड वाले हैं नहीं, और हम ज़्यादा इंटरनेट से फाइलें वाइलें भेज नहीं सकते। तो इससे मुझे अगर गेम लेना है तो मेरे लिए सबसे फास्टेस्ट तरीका क्या है? अगर मुझे इतनी चुल मच रही है, मुझे खेलना है गेम अभी के अभी, तो मुझे फास्टेस्ट वे मेरे लिए क्या है इस दोस्त से गेम लाने का, ये आप लोग मुझे बताओ। तब आप लोग कहोगे इसमें शक की कोई बात ही नहीं है, हार्ड डिस्क लेकर जाओ, कॉपी करवा कर लाओ। तो मैं क्या करूँगा, अपनी बाइक लेकर जाऊँगा और बाइक में मैं क्या करूँगा, लेकर आऊँगा वो गेम, ठीक है। तो ये मैं हूँ, मैं बाइक से जा रहा हूँ और जाऊँगा और गेम लेकर वापस आ जाऊँगा और गेम का लुत्फ उठाऊँगा, अपनी आत्मा को तृप्त करूँगा, ठीक है। चलो ये तो हो गया, लेकिन मैं ये कहानी क्यों सुना रहा हूँ आप लोगों को? अगर मैं कहूँ कि वो गेम ढाई सौ के बी का है, एक बहुत ही सिंपल सा गेम है ढाई सौ के बी का, तो क्या मैं उसके घर पे जाके हार्ड डिस्क से गेम लेकर आऊंगा? बताओ, खुद ही बताओ। नहीं ना, मैं उससे कहूंगा कि तू ड्राइव पे डाल दे, तू ईमेल कर दे, तू कहीं अपलोड कर दे, कहीं पे भी डलवा लूंगा मैं उससे। ड्रॉप बॉक्स होता है, जीमेल का होता है अपना गूगल ड्राइव, जीमेल में मेल में भी आ जाएगी ढाई सौ के बी। तो कई तरीके हैं, आप भी समझते हो। अब यहां पर आप मुझे एक बात बताओ, अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं कि वो कितना साइज है जब आपको अपना तरीका चेंज करना पड़ जाए गेम को प्राप्त करने का, गेम को प्राप्त करने का। अब देखो, गेम को प्राप्त करने का तरीका आपने ढाई सौ के बी के लिए क्या अपनाया? आपने अपनाया इंटरनेट, ठीक है, क्योंकि आपके लिए वो फास्ट था। और सिक्सटी जीबी के लिए आपने क्या अपनाया? सिक्सटी जीबी के लिए आपने फिजिकल विजिट।
ये अपनाया आप लोगों ने, आपने कहा कि भाई फिजिकली विजिट करेंगे अगर तो मैं जल्दी से जल्दी लेकर आ पाऊँगा अपनी हार्ड डिस्क में गेम। इंटरनेट से तो एक जीबी तो होता ही है पर डे का, साठ जीबी कैसे आएगा, ठीक है। तो ये आपने अपनाया। मैं अगर आप लोगों से ये सवाल करूँ, जैसे जैसे इस इनपुट का साइज बढ़ता जाएगा, अब इसको मानो ये इनपुट है, अब थोड़ा सा टेक्निकल टर्म्स में चलते हैं, enough of analogy, enough of stories, ठीक है। इनपुट है ये, और आउटपुट क्या है? आउटपुट है कि आपको लेकर आना है, आपका अचीव क्या करना है, आपकी प्रॉब्लम क्या है, आपकी प्रॉब्लम है आपको गेम चाहिए, तो ये प्रॉब्लम आपको सॉल्व करना है। इसको मान लो एल्गोरिदम, इसको मान लो एल्गोरिदम वन, इसको मान लो एल्गोरिदम टू, ठीक है। एल्गोरिदम वन जो है वो आपने अपनाया 250 केबी के इनपुट के लिए, एल्गोरिदम टू आपने अपनाया 60 जीबी के इनपुट के लिए। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे जैसे इनपुट का साइज बढ़ता जाता है वैसे वैसे इन एल्गोरिदम्स का रन टाइम, रन टाइम समझ लो, जितनी देर में आपको लाने के लिए लगा टाइम वो समझ लो, उतनी देर में इन एल्गोरिदम्स का रन टाइम चेंज होता जाता है। यानी कि जैसे जैसे इनपुट बढ़ेगा इन एल्गोरिदम्स का रन टाइम बढ़ेगा। थोड़ा एनालाइज करते हैं कि क्या ये बात सच है या नहीं। अगर मैं इंटरनेट से भेज रहा हूँ, अगर 250 केबी में भेज रहा हूँ, मान लो वो दो सेकंड में आ जाती है, ठीक है। हो सकता है कि अगर मैं एक एमबी भेजूं तो वो कितनी देर में आएगी फिर? अगर 250 केबी, बहुत ही सिंपल रखता हूँ मैं चीज़ों को, मान लो 250 केबीपीएस स्पीड आ रही है, ठीक है, केबीपीएस स्पीड आ रही है मान लो, और आपने भेजा ढाई सौ केबी तो आपका एक सेकंड में आ गया, ठीक है। और अगर आपने एक एमबी भेजा तो चार सेकंड लगेंगे, ठीक है। ढाई सौ केबी अगर है आपकी फाइल तो लग रहा है एक सेकंड, और एक एमबी फाइल है तो लगेंगे चार सेकंड, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे जैसे इनपुट साइज बढ़ रहा है वैसे वैसे जो टाइम है जो कि भेजने के लिए लग रहा है फाइल को वो भी बढ़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो रन टाइम है वो चेंज हो रहा है इनपुट साइज के साथ। क्या इसका भी रन टाइम चेंज हो रहा है इनपुट साइज के साथ? भाई वही हार्ड डिस्क है, वही मोटरसाइकिल है आपकी, वही बाइक लेकर जाओगे आप, और लेकर जाओगे तो हार्ड डिस्क में चाहे आप ढाई सौ के बी लाओ, चाहे उसके बाद आप लोग वन टी बी लाओ। एज्यूमिंग की कॉपिंग का टाइम इग्नोर करते हैं अभी, मान लो कॉपिंग का टाइम नेग्लिजिबल है, तो आप लोग अगर जाओगे लेकर आओगे तो वही तो टाइम लगेगा आपको, बात तो बराबर है। एंड लेट्स एज्यूम कि आप अपने दोस्त को कॉल कर देते हो कि यार कॉपी करके रख मैं आ रहा हूँ, ठीक है, तो वो टाइम जो है वहीं पर उसको कांस्टेंट मान लेते हैं कि भाई टाइम तो वो लगेगा ही नहीं, ठीक है। तो क्या होगा, आपका इनपुट बढ़ने पर आपके एल्गोरिदम का रन टाइम में कोई चेंज नहीं आया, ठीक है। तो इनपुट साइज जैसे जैसे बढ़ा इस Algo टू का, वैसे वैसे क्या हुआ, वैसे वैसे कोई फर्क ही नहीं पड़ा रन टाइम पे, रन टाइम उतना का उतना ही रहा। तो आप लोग कहोगे यार ये क्या है, ठीक है। तो ये ये है कि ये दो अलग-अलग एल्गोरिदम्स हैं और इन दोनों एल्गोरिदम्स को हम लोग इनकी Time Complexity निकालने की यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं। जब हम इस तरह के सवाल पूछते हैं कि इनपुट जितना बढ़ेगा उतना जो रन टाइम है वो किस हिसाब से बढ़ेगा, किस हिसाब से, एक अंदाज ले लो उसका। अब हो सकता है भाई मैं आप लोगों को पाँच छः टीबी कॉपी कराने के लिए ले आऊँ, तो इंटरनेट से तो भूल ही जाओ फिर। अगर आपके पास नासा वाला इंटरनेट कनेक्शन है वो बात अलग है, लेकिन अगर आपके पास जियो है तब तो फिर सो जाओ आप, मतलब सो क्या जाओ आप, मतलब भूल जाओ उस फाइल को, नहीं आने वाली वो, नहीं जाएगी आपकी दोस्त के पास से आपके पास नहीं आएगी वो, ठीक है, इतना टाइम लग जाएगा। तो इसीलिए जब हम एल्गोरिदम्स को एनालाइज करते हैं तब हम किसी भी एल्गोरिदम को यूज़ करने से पहले उसको एनालाइज करते हैं और अपने आप से सवाल पूछते हैं कि क्या ये मेरे लिए बेस्ट एल्गोरिदम है और क्या कोई दूसरा एल्गोरिदम है जो कि इससे अच्छा परफॉर्म करता है। तो ये अच्छे का माप हम किससे लेते हैं? तो हम कहते हैं जैसे जैसे इनपुट का साइज बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे एल्गोरिदम का रन टाइम पर क्या फर्क पड़ रहा है, इस सवाल का जवाब हम मांगते हैं और इस सवाल के जवाब को मांगने का एनालिसिस को ही कहते हैं Time Complexity एनालिसिस। इन दोनों एल्गोरिदम में आता हूँ। आप मुझे बताओ कि अगर आपको ओवरऑल जो टाइम लग रहा है, अगर मैं कहूँ कि Algo वन टाइम, ठीक है, मैं एक काम करता हूँ थोड़ा सा मैथमेटिकल जाता हूँ और यहाँ पर लिखूंगा टी Algo वन। मैं कहता हूँ कि आपको एक फॉर्मूला बनाना है, ठीक है, एक फॉर्मूला बनाना है जो कि टी Algo वन को डिनोट करेगा। अब मान लो आपको कपड़े पहनने में के वन सेकेंड्स लगते हैं, ठीक है, क्योंकि यार दोस्त के घर पे जो जाना है उसकी गंदे कपड़े पहनोगे तो आंटी क्या बोलेंगी कि यार ये क्या पहन के आ गए तुम, थोड़ा सा तैयार तो होना पड़ेगा ना, बाल वाल काटने पड़ेंगे ना, तो के वन आपको टाइम लगता है उसमें। अब मान लो कि आपकी जो गाड़ी है, आपकी जो बाइक है और जो घर तक उसके दोस्त के पहुंचने का टाइम है वो के टू लगता है, ठीक है। और उसके बाद अब आंटी जी के घर पे जाओगे, थोड़ी सी खातिर तो होगी यार, थोड़ा चाय वाय तो बनवा ही लेंगे आंटी जी, तो के थ्री टाइम लगता है मान लो उसमें। भाई अब जाओगे, उसके पापा पूछेंगे आपसे कि भाई ये स्कूल आता है कि नहीं आता है, बंक तो नहीं मारता है कॉलेज, कैसा है, इसकी डांट तो नहीं पड़ती है, तो वो सब बातों में मान लो के थ्री टाइम लगा। और उसके बाद मान लो के फोर टाइम में आप वापस आ गए, मान लो कि अलग-अलग रूट हैं जाने और आने के लिए, या फिर मर्जी कर लो, तो क्या ये टाइम ये डिपेंड कर रहा है साइज ऑफ इनपुट पर? अब मैं अगर इसको साइज ऑफ इनपुट को एन मानूं, एन क्या है? एन है गेम का साइज, लिख देता हूं यहां पर, एन है गेम का साइज, साइज ऑफ गेम।
जो लेने जा रहे हो आप। अब आप अगर यहाँ पर 10 जीबी लगाओ, आप अगर यहाँ पर 100 जीबी लगाओ, 2 टीबी लगाओ, आप कॉपी करके ले आओगे उतने ही टाइम में। अब अगर मैं कहूँ कि इसको एन के टर्म्स में लिखो, आप कहोगे यार एन के टर्म्स में मैं लिख ही नहीं सकता, कांस्टेंट टाइम लग रहा है। मैं कहूँ नहीं यार लिखो, आप कहोगे यार क्या, क्या कैसे बिहेव कर रहे हो यार यार भाई, जब नहीं लिखा जा सकता तो कैसे लिखूं। अब अगर मैं आपके सिर पर चढ़ जाऊं, मैं कहूँ नहीं लिखो, नहीं तो फिर अच्छा नहीं होगा, तो आप फिर कहोगे चलो यार ठीक है, इतना ही जिद कर रहे हो तो लो, K one N to the power zero plus K two plus K three plus K four. मैं भी खुश और आप तो यार खुश रहते ही हो, ठीक है। K one N to the power zero, N to the power zero one होता है, तो मैंने क्या किया, एन के टर्म्स में इसको लिख दिया। बहुत ध्यान से सुनना इस बात को, अभी मैं बता रहा हूँ बिग ओ के बारे में कि बिग ओ क्या है। मैं यहाँ पर अभी बिग ओ को भूल जाओ, बिग ओ क्या है उसको भूल जाओ अभी, अपने दिमाग को थोड़ा सा मतलब, अ, इन सब चीज़ों से हटा के बस जो मैं बोल रहा हूँ वो समझो। यहाँ तक समझ में आ रही है ना कहानी। हम लोग एक कहानी सुन रहे हैं, हम लोग एल्गोरिदम्स नहीं पढ़ रहे हैं। लेट्स अज्यूम हम एक कहानी सुन रहे हैं, एक रियल वर्ल्ड एनालिसिस कर रहे हैं चीज़ों का। टी Algo वन एन, अगर मैं एन के टर्म्स में लिखूँ, time taken by algo one, I think it should be algo two, I am sorry it is algo two, क्योंकि फिजिकल विजिट Algo टू था, चलो कोई बात नहीं, Algo टू है फिजिकल विजिट, तो let me correct that. Algo two में ये टाइम लग रहा है, तो Algo टू जो है वो डिपेंड ही नहीं कर रहा। अब मैं कहूँ कि इन चारों टर्म्स में जो सबसे ज्यादा कौन सा टर्म बड़ा कर सकता है, सबसे ज्यादा, आप कहोगे n to the power zero ये सब में, तो n to the power zero, तो ये big O of N to the power zero है, क्योंकि सबसे ज्यादा इंपैक्टफुल टर्म इसमें एन का क्या था, n to the power zero था। अब मैंने इसलिए कह दिया big O of N to the power zero. N to the power zero क्या होता है, क्यों चीजों को कॉम्प्लिकेट करें जब हम n to the power zero को वन लिख सकते हैं। तो ये बिग ओ ऑफ वन हो गया, ठीक है। तो ये कांस्टेंट टाइम में रन होने वाला एल्गोरिदम है। बिग ओ ऑफ वन को बोलते हैं कांस्टेंट टाइम में रन होने वाला एल्गोरिदम, ठीक है, क्योंकि ये कांस्टेंट था। जब भी ये कांस्टेंट होता है तो n to the power zero निकाल के हम उसको वन कर देते हैं, इसलिए big O of one constant time. उसको थोड़ा सा हल्का सा कुछ कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि हम रटेंगे भी, क्योंकि यार हम कोई बार बार सोचेंगे थोड़ी, इतना दिमाग थोड़ी लगाएंगे। बिग ओ ऑफ वन देखते ही कांस्टेंट, ठीक है, उसको कांस्टेंट घोषित कर देना है। अब आओ यहाँ पर दूसरी कहानी सुन के जाओ। अब देखो यहाँ पर क्या है कि अगर पहले वाले एल्गोरिदम का मैं एनालिसिस करूं, टी Algo वन करूं अगर, तब यहां पर क्या होगा, मुझे क्या करना है, मुझे अपलोड करना है। मैं जब सेंड कर रहा हूं डेटा को तो मुझे अपलोड करके सेंड करना है, मेरा मेन टाइम उसी में लग रहा है, ठीक है। अब मान लो कि मैंने अपने कंप्यूटर को टर्न ऑन किया तो उसमें टाइम लगा मेरा एल वन। उसके बाद क्या हुआ, मान लो सारी प्रिपरेशन में मेरा एल वन टाइम लग गया, जो कि एक कांस्टेंट रहेगा, पाँच सेकंड, दो सेकंड, दस सेकंड। आपके कंप्यूटर में एस एस डी लगी हुई है तो चार सेकंड में खुल जाएगा, सुपर कंप्यूटर आप यूज़ करते हो एक सेकंड में भी खुल सकता है। L one plus मान लो आपकी स्पीड है L2, ठीक है, L2 एक कांस्टेंट स्पीड मानते हैं आपके कनेक्शन की, जो कि जियो में नहीं होती है, लेकिन मान लेते हैं कि कांस्टेंट है, ठीक है। आपके इंटरनेट की स्पीड जो है L2 K B P S है, ठीक है। तो अगर L2 K B P S आपकी स्पीड है, मैं कहाँ लिखूँ, यहाँ लिखता हूँ L2 K B per second आपकी स्पीड है, और उसी के साथ साथ आपको मान लो L3 K B का गेम है, ठीक है, सॉरी L3 K B का नहीं है गेम, एन का है, तो N is the size of the game. N K B का मान लो गेम है, तब आप क्या करोगे, जब एन के बी का गेम है तो कितना टाइम लगेगा आपको, लगेगा एन बाय एल टू, ठीक है, तो N divided by L two. Speed is equal to distance upon time, physics simple वाली पढ़ी है आप लोगों ने, क्या ही पढ़ाऊं मैं आपको, ठीक है। तो डिस्टेंस हमने यहाँ पर निकाली, सॉरी हमने डिस्टेंस और स्पीड को यूज करके टाइम यहाँ पर निकाला कि कितना लगने वाला है अगर मैं यूज करूंगा अपना Algo वन, यानी कि इंटरनेट वाला तरीका, तो मेरे इंटरनेट की जो स्पीड है उससे डिवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो स्पीड इज इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम और टाइम इज इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो मैं डिस्टेंस थी मेरी, जो साइज था गेम का, वो डिवाइड कर दिया मैंने इसको टाइम से, ठीक है, N divided by L two. अब यहाँ पर क्या मैं वन बाय एल टू को एक दूसरा कांस्टेंट मान सकता हूँ, एल टू डैश मान लो, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने के लिए बस, ठीक है। मैंने क्या किया, मैंने मान लिया कि ये जो मेरा वन अपॉन एल टू है वो एक और कांस्टेंट है जिसको मैंने एल टू डैश बोल दिया, ठीक है। और एल टू डैश बोलने के बाद मैं इसको कुछ इस तरह से लिखूंगा, L one N to the power zero plus L two dash N to the power one. अब बताओ इसमें से मोस्ट इंपैक्टफुल टर्म क्या है इन दोनों में से? ऑब्वियसली ये है, ठीक है। और इसकी डिग्री क्या है, इससे कांस्टेंट हटा दे तो क्या है, एन टू द पावर वन। और मैं इसको ऐसे लिखूंगा, ये this is not equal to, equal to लिखना गलत है यहाँ पर, इसलिए मैं यहाँ पर एक टिल्ड लगा दूंगा। अप्रॉक्सीमेटली मैं कहूँगा कि सबसे ज़्यादा जो मेरा पड़ने वाला है फ़र्क, वो पड़ने वाला है इस वाले टर्म से कंपेयर टू ये वाले टर्म से, क्योंकि N to the power one जो है अगर मैं बहुत बड़ा कर दूँ इनपुट, मान लो दस लाख कर दूँ, तो ये तो दो ही रहेगा, लेकिन ये दस लाख हो जाएगा। तो जो हायर डिग्री का टर्म होता है पॉलिनोमियल में या किसी भी इक्वेशन में ज़्यादा इंपैक्टफुल टर्म जो होता है उसको लिया जाता है, ठीक है। तो उसको मैंने उठा लिया यहाँ पर, तो मैंने इसको उठा लिया क्योंकि n to the power zero के कंपेयर में ये बहुत बड़ा टर्म है और मैं चीज़ों को सिंपल, सिंपल तरीके से देखना चाहता हूँ, सिंप्लीफाई करना चाहता हूँ, ठीक है। मैं अब इसको लिख दूंगा big O of N to the power one, यानी कि बिग ओ ऑफ एन। तो मेरा ये जो एल्गोरिदम है वो बिग ओ ऑफ एन है, यानी कि ये लीनियर टाइम में रन करता है, उसको मैं लीनियर भी बोलूँगा।
ठीक है। अब आप लोगों को रियल वर्ल्ड में या फिर अगर आप इंडस्ट्री में जाते हो, किसी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में जॉब लग जाती है आपकी, तो क्या होगा कि आपको ये कहानियाँ नहीं सुनाई जाएंगी। वहाँ पर आपको एल्गोरिदम दिया जाएगा, इनपुट दिया जाएगा और आपको उसके हिसाब से आउटपुट को, कि मतलब जो आउटपुट है आपको कितना टाइम में मिलेगा, ये एनालाइज करना है और अपने हिसाब से एल्गोरिदम चूज करना है, ठीक है। तो मैंने नोट्स आप लोगों के लिए बनाए हैं, वो बड़े मज़ेदार। उसमें एक और एग्जाम्पल है, उसको अभी हम देखेंगे, लेकिन उससे भी पहले मैं चाहता हूँ कि आप लोग को ये चीज़ समझ में आ जाए। और ये चीज़ जो है बहुत ज़्यादा बेसिक है और ये फाउंडेशन खड़ी करता है एल्गोरिदम्स की, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। मैं आप लोग को ये बताना चाहता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इसको बहुत ध्यान से समझ लो। मैंने बहुत सिंप्लीफाई करने की इसको कोशिश कर दी है। अगर आप लोग को अब भी ये समझ में नहीं आया तो उसका रीज़न यही है कि आप वीडियो वॉच करते समय कहीं और ध्यान था आपका, आप पीछे करके फिर से देख सकते हो, कोई उसमें गलत वो नहीं है, कर लो पीछे, अभी भी नहीं आया समझ में तो I don't recommend आप आगे बढ़े। अगर आपको समझ में नहीं आया, जहाँ से नहीं आया पीछे करके देखो, बहुत सिंपल स्टोरी है, ठीक है। इंटरनेट से भेज सकते हो फाइल को या फिर फिजिकली जाके हार्ड डिस्क में कॉपी करवा के ला सकते हो। इंटरनेट से भेजोगे तो जितनी बड़ी फाइल का साइज होगा उतना टाइम लगेगा। फिजिकल विजिट करोगे तो जितना भी फाइल का साइज हो टाइम उतना ही लगेगा, कांस्टेंट टाइम लगेगा। इसलिए कांस्टेंट को मैं बिग ओ ऑफ वन मैंने कैसे लिखा ये बताया आपको, और इसको बिग ओ ऑफ एन कैसे लिखा मैंने ये बताया आपको। अब हमारे पास बहुत तरह के एल्गोरिदम्स होते हैं, जैसे कि big O of N log N. अब ये लॉग क्या है ये हम बात करेंगे बाद में, बिग ओ ऑफ एन स्क्वायर और big O of N cube, big O of factorial N भी होता है। तो वो सारी चीज़ें जो है हम देखेंगे, बट यहाँ पर मैं बस आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि लीनियरली अगर आपका जो टाइम है वो स्केल कर रहा है इनपुट साइज के साथ बिग ओ ऑफ एन, और कांस्टेंट अगर है तो बिग ओ ऑफ वन, ठीक है। तो बस टाइम कॉम्प्लेक्सिटी एनालिसिस ऑफ बिग ओ ये बताता है कि आपका जो टाइम है, यानी कि जितना टाइम लगता है आपके एल्गोरिदम को रन करने के लिए, वो किस हिसाब से स्केल कर रहा है। अगर वो लीनियर टाइम में रन हो रहा है बिग ओ ऑफ एन, अगर वो कांस्टेंट टाइम में रन हो रहा है बिग ओ ऑफ वन, ठीक है। सो यहाँ पर हम लोगों को ये चीज़ जो है अभी क्लियर हो गई है, आई होप क्लियर हो गई है। मैं इसको जल्दी से बोर्ड को रब कर दूंगा। तो मैंने बड़े डस्टर टिका रखा है बड़े आराम से और मुझे ये बड़ी कन्वीनियंस देता है। अब थोड़ा सा बिग ओ पर प्रकाश डालेंगे कि ये बिग ओ क्या है, ये क्या मैंने ओ ओ बना के क्या लिखा, ठीक है, इसको थोड़ा सा समझाऊंगा अभी। और ये जो चीज़ है बहुत ज़रूरी है, इसलिए बहुत ध्यान से सुनना। ये चीज़ आ गई ना आपको तो क्वेश्चंस को तो आप हम क्वेश्चंस भी करेंगे आगे बिग ओ के, बट क्वेश्चंस तो फिर आपकी चुटकियों का खेल रह जाएगा, चुटकियों का, वो भी उल्टे हाथ की चुटकी का खेल रह जाएगा। इसको इस तरह से टिकाना है मुझे, बस ये गिरे ना, नहीं गिरेगा, अच्छा बच्चा है। अब यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग बिग ओ को समझेंगे कि क्या होता है।
अब देखो बिग ओ की मैथमेटिकल डेफिनेशन अलग होती है और बिग ओ की इंडस्ट्री डेफिनेशन अलग होती है। और ये बात जो है मैं आप लोगों को बताता हूँ, एक होती है मैथमेटिकल डेफिनेशन और एक होती है इंडस्ट्रियल डेफिनेशन, जो कि इंडस्ट्री में आप लोगों से पूछा जाएगा, ठीक है। तो इंडस्ट्री डेफिनेशन में क्या होगा कि आप लोगों को प्रिसाइजली बिग ओ जो है वो बताना है, और इसको मैं ऑर्डर ऑफ भी बोलूंगा यहाँ पर। तो हम लोग आगे बिग ओ, बिग थीटा और बिग ओमेगा पढ़ेंगे, लेकिन अभी आप बस ये समझ लो कि बिग ओ का मतलब होता है इंडस्ट्री में ऑर्डर ऑफ, और मैथमेटिकल इसकी डेफिनेशन होती है जो कि हम बताएंगे, हम देखेंगे आगे। लेकिन ये चीज़ आप लोगों के दिमाग में डालना चाहता हूँ कि जो बिग ओ होता है उसको अगर मैथमेटिक्स में डिफाइन किया जाए तो वो थोड़ा सा अलग होता है जिस हिसाब से आपका जो इंटरव्यू लेगा इंडस्ट्री वाला वो पूछेगा। अगर आप लोग गेट वगैरह का एग्जाम दे रहे हो, बाय द वे ये कोर्स गेट के लिए भी आप देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने लेकिन यहाँ पर आप लोगों को बोला था कि प्लेसमेंट प्रिपरेशन के लिए मैं यहाँ पर बना रहा हूँ इसको प्राइमरीली, बस का मतलब ये नहीं है कि जो गेट है उसके लिए आप नहीं देख सकते, कॉन्सेप्ट सारे सेम रहते हैं। तो जब क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हो तो वहाँ पे मैथमेटिकल डेफिनेशन आती है, बट इंडस्ट्री में आप आंसर दे रहे हो तो इंडस्ट्री डेफिनेशन काम आती है। क्या डिफरेंस है इन दोनों में? जो बिग ओ ऑफ एन होता है वो automatically big O of N square भी होता है, ठीक है, और वो automatically is also big O of N cube. तो हायर ऑर्डर के टर्म आप लिखते जाओ इस तरह से, ये इसकी मैथमेटिकल डेफिनेशन होती है। लेकिन आपको जो इंडस्ट्री डेफिनेशन होती है वो एक्सपेक्ट करती है कि जितना कम में आप लिख सकते हो उसमें लिखो, ठीक है। तो यहाँ पर इंडस्ट्री डेफिनेशन होती है मिनिमम ऑफ दीज, एक एल्गोरिथम को एनालाइज करके आपको इनके मिनिमम लिखने। हम आगे देखेंगे इसकी क्या वैल्यू है, आगे देखेंगे हम लोग इसमें क्या मैथमेटिक्स इन्वॉल्व है कि क्यों ऐसा होता है। लेकिन अभी अगर आप लोग को ये चीज़ अटपटी सी लगे तो छोड़ो अभी इसको, हम लोग आगे देखेंगे इसको, बट आप लोगों को बस बताना था, ठीक है। तो जब भी मैं मैथमेटिकल डेफिनेशन इसकी यूज कर रहा हूं तब मैं बोलता हूं इसको बिग ओ, लेकिन जब मैं इंडस्ट्री डेफिनेशन दे रहा हूं यानी कि मैं किसी इंटरव्यूअर को आंसर कर रहा हूं तब मैं बोलूंगा ऑर्डर ऑफ, ठीक है, मैं ऑर्डर ऑफ बोलूंगा क्योंकि बिग ओ की डेफिनेशन कुछ और होती है, बट इनको इंटरचेंजेबली यूज किया जाता है, ठीक है। बट ये स्टोरी पता होनी चाहिए आपको, ये स्टोरी लाइन है कि भाई इंडस्ट्री में क्या है और मैथमेटिकल डेफिनेशन यानी कि एकेडमिया में इसको अलग तरह से यूज किया जाता है, तो वो चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। तो इसको अभी यहाँ पर जल्दी से मिटा दूंगा और उसी के साथ साथ फिर क्या करूंगा, एक ग्राफ बनाऊंगा। एक ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है, कहाँ गया डस्टर, ऊपर है, पहले मैं वहां रखता था, अभी मैं इसको मिटा देता हूँ। और अब हम क्या करेंगे कि ग्राफ बनाएंगे, ठीक है। तो हमने दो एल्गोरिदम्स देखे थे, हमारा जो Algo 1 था, टिक जाना प्लीज, हाँ, हमारा जो Algo 1 था वो था हमारा इंटरनेट से भेजना फ़ाइल को। और जो हमारा Algo टू था, वो था फ़िज़िकल विज़िट पीवी लिख देता हूँ उसको मैं, ठीक है? ये आइडियल गैस इक्वेशन वाला पीवी नहीं है, ये फ़िज़िकल विज़िट है, ठीक है? तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ Algo वन जो है वो है इंटरनेट और ये हमने देखा था कि ये था बिग ऑफ़ एन ये था big O of one constant time में रन होने वाला एल्गोरिथम था, ठीक है? अब मेरी बात को ध्यान से सुनो। अगर मैं कहूँ कि मैं प्लॉट करना चाहता हूँ इनपुट को और टाइम को, ये टाइम क्या है? ये वो टाइम है जिसमें आप पहुंचोगे अपने दोस्त के घर पर, और ये एन क्या है? ये एन है आपका कि आपका क्या है ये साइज़ ऑफ़ गेम, ये आपकी गेम का साइज़ है, ठीक है? तो ये साइज़ ऑफ़ गेम है। अब अगर मैं इसको Algo टू को प्लॉट करूँ तो एक कांस्टेंट था, समथिंग था के वन प्लस, आप देख लेना वीडियो पीछे करके यहाँ लिखा था मैंने इक्वेशन, जो भी है वो एक कांस्टेंट था, तो उसका ग्राफ इस तरह से प्लॉट होगा। तो बिग ओ ऑफ़ वन इस तरह से प्लॉट किया जाता है। इसका मतलब ये नहीं है कि ये वन का ग्राफ है, x is equal to one के ग्राफ से कंफ्यूज मत करना इसको, ये x is equal to k का ग्राफ है, एक कांस्टेंट, जो भी कांस्टेंट था हमारा जिस कांस्टेंट टाइम में रन हो रहा था वो। और ये किसका ग्राफ होगा, अभी मैं जो बना रहा हूँ वो बिग ओ ऑफ़ एन का ग्राफ है, ठीक है। और ये y is equal to m x plus c से थोड़ा सा डिस्टॉर्टेड भी हो सकता है क्योंकि हमने सिर्फ हायर ऑर्डर वाला टर्म लिया है, ठीक है। तो ये क्या है, ये बिग ओ ऑफ़ एन का ग्राफ है। मान लो आपने जब आपको 250 केबी भेजना था, तो जब आपको 250 केबी की फ़ाइल भेजनी थी तो कम टाइम आपको कहाँ लग रहा था, यहाँ पर आ रहा है कम टाइम क्लियरली, आप बिग ओ ऑफ़ एन वाला यानी कि इंटरनेट से भेज रहे थे उसको। फिर आपका फाइल साइज जैसे जैसे बड़ा होता जा रहा था तो आपके लिए डिसीजन लेना थोड़ा मुश्किल होता जा रहा था कि यार भेज पाऊंगा, भेज पाऊंगा, भेज पाऊंगा या नहीं भेज पाऊंगा। फिर यहाँ पर एक टाइम ऐसा आएगा, मान लो मैं उसको वन जी बी मानता हूँ, ठीक है, कि वन जी बी में आपको उतना ही टाइम लगे, मान लेते जस्ट लेट्स एज्यूम, ठीक है, कि वन जी बी में आपको उतना ही टाइम लगेगा जितना आपको टाइम इंटरनेट से भेजने में लग रहा है, उतना ही टाइम आपको फिजिकल विजिट से भी लगेगा। तो एक टाइम पर ये मिलेंगे बिग ओ ऑफ वन और बिग ओ ऑफ एन, और उसके बाद बिग ओ ऑफ वन में आपको फायदा होगा, ठीक है, जैसे जैसे इनपुट साइज बढ़ेगा। तो साइज ऑफ गेम जैसे ही मान लो ट्वेंटी जी बी का हो गया, तो आप नहीं चाहोगे कि आपको इतना टाइम वेट करना पड़े, आप चाहोगे कि आप उसे घर जाकर ही ले आओ, तो उसमें यहाँ पर कम टाइम लग रहा है। तो ये ग्राफ मैंने बनाया है बिग ओ ऑफ वन और बिग ओ ऑफ एन का, ये y is equal to one और y is equal to n के ग्राफ नहीं है, ये big O of one algorithm का जो भी इक्वेशन है उसका ग्राफ है, ये big O of n algorithm की जो भी इक्वेशन आने वाली है उसका ग्राफ है, ठीक है। ये y is equal to one, y is equal to n, या फिर ये y is equal to जो भी इक्वेशन थी हमारे एल्गोरिदम के रन टाइम की, उसका ग्राफ है अप्रॉक्सीमेटली, हम उसको अप्रॉक्सीमेटली प्लॉट करते हैं और इन सबको कंपेयर करते हैं, ठीक है, कंपेयर करते हैं। तो मैं आप लोगों को जो है बाकी ग्राफ भी दिखाऊंगा, लेकिन इस टाइम पर मैं लेकर चलना चाहूँगा आपको नोट्स की तरफ जो कि मैंने आप लोगों के लिए बनाए हैं, और उसमें से देखते हैं थोड़े से कॉन्सेप्ट्स और इस चीज़ को थोड़ा और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं।
सो गाइस, ये नोट्स है जो कि तैयार किए मैंने आप लोगों के लिए। आप लोगों को पता होगा मैंने जो आपको D S zero dot P D F है वो ऑलरेडी दे दी है, और आप लोगों को जो D S one dot P D F है, मैंने इंट्रोडक्शन को ज़ीरो बोला है इसलिए D S zero dot P D F, और ये D S one dot P D F को भी खोल लेते हैं। जैसे कि आप लोग देख रहे हो D S one dot P D F मैंने यहाँ पर खोल ली है, और उसी के साथ साथ यहाँ पर मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ कुछ पिज़्ज़ाज़ का। तो मैंने एक एग्जाम्पल दिया है यहाँ पर Time Complexity का कि मैं अगर मान लो पिज़्ज़ा खाना चाहता हूँ तो मैं अपने भाई को एक पिज़्ज़ा लेने के लिए भेज सकता हूँ, लेकिन अगर मेरे दोस्त भी आ जाते हैं, मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, आप पढ़ लेना इसको, मैंने लिखा है यहाँ पर अगर कुछ दोस्त भी आ जाते हैं आपके घर पर तो आप लोग अड़सठ पिज़्ज़ा एक भाई से नहीं मंगा सकते, वो ऑप्टिमल टाइम में, शॉर्ट टाइम में नहीं ला सकता। हो सकता है उसको दस चक्कर लगाने पड़े, हो सकता है उसको पंद्रह चक्कर लगाने पड़े लाने के लिए। You got the point. जो आपका साइज़ है, यानी कि जितने पिज़्ज़ाज आप मंगाना चाहते हैं, वो यहाँ पर अफेक्ट कर रहा है टाइम को। जो आपका टाइम है जिसमें आपको पिज़्ज़ा मिलते थे उसको अफेक्ट कर रहा है, जैसे कि आपने यहाँ पर देखा ही। तो हमने Time Complexity को अभी देखा, तो Time Complexity को अगर मैं डिफाइन करूँ तो वो है study of efficiency of algorithms. How time taken to execute an algorithm grows with size of the input. जैसे जैसे इनपुट का साइज बढ़ेगा वैसे वैसे टाइम जो है उसका क्या होगा, उसका साइज बढ़ेगा, टाइम बढ़ेगा या कम होगा। तो मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिया है दो डेवलपर्स का, जो कि क्या कर रहे हैं, एन नंबर्स को सॉर्ट करना चाह रहे हैं। तो मैं यहाँ पर एक रियल वर्ल्ड एग्जाम्पल ले रहा हूँ, क्योंकि हमने जो अभी तक एग्जाम्पल्स लिए वो बहुत ही नाइव थे, बहुत ही सिंपल थे। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा रियल वर्ल्ड एग्जाम्पल ले रहा हूँ, यानी कि सॉर्टिंग ऑफ एन नंबर्स का। अगर मैं एन नंबर्स, एन कुछ भी हो सकता है, दस नंबर हो सकता है, बीस नंबर हो सकता है, सौ नंबर हो सकता है, एक हज़ार नंबर कर सकता हूँ मैं सॉर्ट। मान लो अरे में एलिमेंट है, ठीक है, एरेज में एलिमेंट्स हैं और मैं सॉर्ट करना चाहता हूँ। तो जब मैं इनपुट साइज़ एन के लिए रन करूँगा उसको, तो मैंने शुभम से कहा तू एक एल्गोरिदम बना, मैंने रोहन से कहा रोहन तुम भी एक एल्गोरिदम बनाओ, और दोनों ने एल्गोरिदम्स बनाए और उसके बाद मैंने उनको टेस्ट किया। तो जो शुभम का एल्गोरिदम था मान लो, उसने दस एलिमेंट को सॉर्ट करने के लिए नाइन्टी मिली सेकेंड्स लिए, एक सेकेंड में एक हज़ार मिली सेकेंड्स होते हैं, और रोहन के एल्गोरिदम ने एक सौ बाईस मिली सेकेंड लिए। तो यहाँ से मुझे लगा कि यार रोहन तुम्हारा एल्गोरिदम तो बहुत ही घटिया है, तुम क्या कर रहे हो, क्या लिखा है तुमने ये। फिर मैंने सत्तर एलिमेंट्स दिए, वापस से शुभम का एल्गोरिदम जीता। मैंने कहा रोहन तुम्हें बिल्कुल कोड करना नहीं आता, ये क्या लिखा है तुमने, एक सौ चौबीस मिली सेकंड में रन कर रहा है, शुभम से कुछ सीखो, एक सौ दस मिली सेकंड में उसका एल्गोरिदम रन कर रहा है। उसके बाद एक सौ दस एलिमेंट्स की बात आई, और वहाँ पर शुभम के एल्गोरिदम ने टाइम को 180 मिली सेकेंड शूट अप कर दिया और रोहन का एल्गोरिदम वहीं पर 120 130 के आसपास ही मंडरा रहा था, 131 मिली सेकेंड लिए। उसके बाद जब मैंने हज़ार एलिमेंट्स पकड़ाए इनके एल्गोरिदम्स को, तो शुभम का एल्गोरिदम तो पूरा फट गया, उसमें टू सेकेंड्स लगे, लेकिन रोहन के एल्गोरिदम ने उसको ठीक ठाक 800 मिली सेकेंड में कर दिया। तो इससे क्या कंक्लूड आप लोग करोगे? यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं इनिशियली अगर कम एलिमेंट्स के लिए यूज़ करना है तो शुभम का एल्गोरिदम बेटर है, लेकिन अगर मुझे बड़े एलिमेंट्स के लिए रन करना है, बिग डेटा पे रन करना है, तो रोहन का एल्गोरिदम ही मैं यूज़ करूँगा, भले ही वो छोटे यहाँ पर एरेज के लिए थोड़ा टाइम ज़्यादा ही खा ले in compare to Shubham's algorithm. तो यहाँ पर मैंने एक सवाल पूछा है कि किसका एल्गोरिदम बेटर है, किसका एल्गोरिदम बेटर है। तो यहाँ पर जवाब है कि दोनों ही बेटर हैं अपनी जगह। अगर मैं ओवरऑल कंपेयर करूँ तो मैं रोहन को दूंगा इनाम अच्छे एल्गोरिदम को लिखने का, क्योंकि उसने जैसे जैसे साइज़ बढ़ता जा रहा है एरे का उसके हिसाब से उसने लिखा है। लेकिन शुभम ने जो छोटे एलिमेंट्स थे, हो सकता है उसने कम एलिमेंट्स वाले एरे के लिए कुछ ऐसा हार्ड कोड कर दिया हो जिससे कि वो सॉर्ट हो जाता हो, maybe I am just saying. और जो अच्छा एल्गोरिदम होता है वो बड़े इनपुट के लिए कम टाइम में रन होता है, ठीक है, ये एक अच्छे एल्गोरिदम की पहचान है। तो यहाँ पर वैसे तो छोटे एलिमेंट्स के लिए अगर रन करना है, अगर मान लो मुझे हमेशा 10 या फिर उससे कम ही एलिमेंट सॉर्ट करने हैं तो मैं रोहन के एल्गोरिथम की तरफ देखूंगा भी नहीं। लेकिन अगर मुझे बड़े एलिमेंट्स भी सॉर्ट करने पड़ गए, इन जनरल मुझे एल्गोरिथम प्लग इन करना है किसी सिस्टम में, तो मैं रोहन का एल्गोरिथम प्लग करूँगा, क्योंकि वो बड़े इनपुट्स के लिए भी बहुत ऑप्टिमली परफॉर्म करता है। मैं पूरे नोट्स रीड आउट नहीं करना चाहता, ये चीज़ मैंने वही लिखी है जो कि अभी थोड़ी देर पहले आपको बताई, जियो वाली कहानी जो कि आपने अभी देखी होगी। और हमने यहाँ पर देखा जैसे जैसे फाइल साइज़ ग्रो कर रहा था, जो ऑनलाइन सेंडिंग है वो टाइम उसमें बढ़ रहा था, फिजिकल सेंडिंग कांस्टेंट टाइम में हो जा रही थी। अब यहाँ पर ऑर्डर किस तरह से कैलकुलेट करना है ये भी मैंने आप लोगों को पूरा एक्सप्लेन किया अच्छे से। यहाँ पर मैंने आपको बताया कि जो हाईएस्ट ऑर्डर टर्म है, जो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट दे रहा है फॉर्मूले के अंदर, सबसे ज़्यादा दम दे रहा है, वो है एन स्क्वायर, ठीक है। क्योंकि आप एन की कोई बड़ी वैल्यू डाल के देखोगे तो ये कुछ भी नहीं रहेगी उसके कंपेयर में, जितनी बड़ी ये आ जाएगी। आप दस हज़ार डाल के देखो एन की वैल्यू, देखो इस टर्म की क्या वैल्यू है, और ये इस पूरे ओवरऑल टर्म में, इस पूरी ओवरऑल इक्वेशन में कितना सारा जो इंपॉर्टेंस है वो दे रहा है, कितनी वैल्यू ऐड कर रहा है, तो ये आपको पता चल जाएगा। इसलिए हम हाईएस्ट ऑर्डर टर्म लेते हैं इक्वेशन का, ज़रूरी नहीं है वो हाईएस्ट डिग्री टर्म हो, पॉलिनोमियल ही हो, वो ये पॉलिनोमियल इसका होना ज़रूरी नहीं है, इक्वेशन में फैक्टोरियल भी हो सकता है, इस इक्वेशन में कुछ भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन हम लेते हैं हाईएस्ट ऑर्डर टर्म, ठीक है। और हाईएस्ट ऑर्डर टर्म लेने के बाद हम क्या करते हैं, उसको बिगो के अंदर डाल देते हैं, और बिग ऑफ एन स्क्वायर यहाँ पर आ गया। यहाँ पर मैंने एन जो भी है हमारा, जैसे कि यहाँ पर हमारा फाइल साइज था एन, उसके टर्म्स में पहले लिखते हैं क्वेश्चन को, और उसके बाद हाईएस्ट डिग्री टर्म ले लेते हैं। जैसे यहाँ पर big of n to the power zero लिखा, फिर बिग ऑफ वन मैंने उसको कर दिया क्योंकि n to the power zero is one, क्योंकि इसमें एन था ही नहीं है, कांस्टेंट टाइम में रन कर रहा था। तो इस तरह से एल्गोरिदम्स को हम एनालाइज करते हैं। अब यहाँ पर देखो, note that these are the formulas for time taken by them, ठीक है।
ये फॉर्मूलाज हैं, कुछ कॉन्स्टेंट्स यूज़ किए हैं, कॉन्स्टेंट्स को हम हटा के हाईएस्ट ऑर्डर का टर्म उठा लेते हैं, ठीक है। फिर मैंने विजुअलाइज भी करवाया आप लोगों को, और मैंने यहाँ पर आप लोगों को दिखाया कि हम लोग प्लॉट कर सकते हैं बिग ओ ऑफ वन को और बिग ओ ऑफ एन को एक ग्राफ में, और यहाँ पर इस तरह से हम और भी एल्गोरिदम्स को प्लॉट कर सकते हैं, big O of one, big O of N, इन सारे एल्गोरिदम्स को हम एक शीट पर प्लॉट कर सकते हैं। अब यहीं पर मैंने एक चीज़ और ऐड करी है, जैसे कि मैंने आप लोगों को ये प्लॉट करके दिखाया था अभी बोर्ड पर भी कि बिग ओ ऑफ वन और बिग ओ ऑफ एन को आप लोग ग्राफ पर प्लॉट कर सकते हो। मैंने यहाँ पर एक बहुत ही खूबसूरत सा चार्ट लगाया हुआ है, जिसमें क्या है कि बिग ओस को कंपेयर किया हुआ है कि big O of log N graph पे कैसा दिखेगा, बिग ओ ऑफ वन कैसा दिखेगा, ये बिग ओ ऑफ एन है, ये big O of N log N है, ये big O of N square है, ये big O of two to the power N है, ये big O of factorial N है। और यहाँ पर इन्होंने कलर से भी इसको मार्क किया हुआ है कि किस तरह से जो ये एल्गोरिदम है अच्छा बुरा की तरफ जा रहा है। ग्रीन मतलब अच्छा, लाल मतलब बुरा, बुरा एज इन ये ज़्यादा टाइम में रन हो रहा है। और मैंने ये लिया है फिगर स्टैक, और लोग एक आंसर से आप लोग जाकर देख सकते हो, but most of the value मुझे इस फिगर में ही मिली वहाँ पर, तो मैंने इसको यहाँ पर ले लिया। इसको काफ़ी अच्छी तरह से जो है समझ में आता है देखकर। आप लोग जो है इस नोट्स को एक बार ज़रूर पढ़ना, बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। वीडियो के साथ नोट्स पढ़ा, मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को Time Complexity of Big O समझने में कुछ भी दिक्कत आने वाली है। अभी मैं आगे जो है अगले वीडियो में आप लोगों को आने वाले वीडियोस में प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे हम, और भी कॉन्सेप्ट्स हैं उनको देखेंगे। बट आई होप कि इस वीडियो ने वैल्यू ऐड की। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो अच्छा है, आपको पसंद आया, लाइक ज़रूर करना इस वीडियो को। उसी के साथ साथ अगर आप लोगों ने playlist अभी तक एक्सेस नहीं करी है डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिदम्स की, तो उसको ज़रूर एक्सेस कर लेना, क्योंकि वही एक जगह है जहाँ पर सब कुछ डलने वाला है। ये playlist है, यहाँ पर मैं सब कुछ डालूंगा, सारे वीडियोस इसी में आएंगे, तो उसको बुकमार्क कर लो तो सही रहेगा आप लोगों के लिए। यहाँ क्लिक करके और यहाँ क्लिक करके सेव भी कर लेना इसको। अभी के लिए इस वीडियो में इतने ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.